सर dividend policy या डिविडेंड डिसीजंस क्या होता है एक बार समझ लेते हैं। सबसे पहले हमें समझना होगा डिविडेंड वर्ड को। हम पहले एक एक वर्ड समझेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। सर डिविडेंड होता क्या है एक बार फटाफट से आइए देखते हैं कि डिविडेंड क्या होता है और किस तरीके से डिविडेंड को निकाला जाता है। आपके सामने एक फॉर्मेट है, हम एक एक वर्ड को देखेंगे, फिर हम आगे चलेंगे इस चैप्टर के अंदर। और बहुत आसान चैप्टर है, अगर आज मैं इस चैप्टर के अंदर दो घंटे लगाऊं तो ख़त्म ही हो जाएगा चैप्टर, चैप्टर में कुछ बचेगा ही नहीं फिर। फिर भी हम आज 50% से अबव चैप्टर ख़त्म कर सकते हैं आज चाहें तो। और मज़े की बात 15 नंबर का है। मान लेते हैं मेरा सेल्स है मान लो 50 लाख रुपए का, सेल्स मेरा 50 लाख का है, माइनस कर दो सर वेरिएबल कॉस्ट और माइनस कर दो सर फिक्स कॉस्ट। 10 लाख का वेरिएबल कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट मेरा 5 लाख का, दैट इज जो हमारे पास निकल के आता है ये होता है EBIT, earning before interest and tax. EBIT आएगा हमारा 35 लाख। एक मैं इनकम स्टेटमेंट बना के दिखा रहा हूं आपको ताकि आपको क्लियर हो जाए कि डिविडेंड निकलता कैसे है। फिर हम चैप्टर के बारे में देखेंगे कि क्या-क्या करना है चैप्टर में, क्या-क्या सीखना है, क्यों बनाया गया चैप्टर को। माइनस कर देंगे इसमें इंटरेस्ट। सपोज करो इंटरेस्ट जो है वो मैंने बता दिया 2 लाख रुपए या 3 लाख रुपए, तो सर अब जो आया हमारा वो अर्निंग बिफोर टैक्स आ गया, वो आ गया हमारा 32 लाख रुपीस। इसमें से माइनस करेंगे टैक्स, मैंने टैक्स का अजम्पशन लिया सर 50% है, दैट इज 16 लाख, तो ये आ गया मेरा 16 लाख। ये आ गया हमारा EAT, EAT that is earning after tax, ये आ गया सर अर्निंग आफ्टर टैक्स। इसके बाद जैसे ही EAT हमारा निकला, हम इसमें से सबसे पहले माइनस कर देते हैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड। सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड मान लेते हैं, यहाँ पे प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड 6 लाख रुपए है, तो हमारे पास जो बचा earning, earning for equity share, equity share holder के लिए है ये, यानी 10 लाख रुपए इक्विटी शेयर होल्डर। सर यानी इक्विटी शेयर होल्डर, और सर इक्विटी शेयर होल्डर कौन है? ऑनर है।
सबसे ज्यादा किसी बिजनेस को चिंता अगर किसी को अपने ऑर्गेनाइजेशन की है तो वो है इक्विटी शेयर होल्डर को, ऑनर को। अब इक्विटी शेयर होल्डर के नाम की कमाई मेरे पास है सर 10 लाख रुपए। अब हमें पता करना होगा कितने इक्विटी शेयर होल्डर है। लेट एग्जाम्पल मैंने यहां मान लेता हूं कि हमारे पास नंबर ऑफ जो शेयर है दैट इज 1 लाख, 1 लाख इक्विटी शेयर है। अब ये 10 लाख रुपए मुझे बांटने हैं सभी शेयर होल्डर में। तो सबसे पहले हर एक शेयर होल्डर के हिस्से में अगर मैं बांट दूं तो कितना आएगा? तो सभी शेयर होल्डर के हिस्से में बांट दूं तो अर्निंग, अर्निंग पर शेयर एक शेयर होल्डर के हिस्से में सर 10 लाख रुपए डिवाइडेड बाय 1 लाख रुपए। सर फॉर्मूला भी साथ के साथ लिख दो। इसका मतलब आपका earning divided by number of, number of share, तो ये सर आके आ गया हमारा 10 रुपए। यानी हर एक शेयर होल्डर को हम 10 रुपए दे सकते हैं, इतना तो हमने पैसा कमाया है। सर 10 रुपए अगर हमने कमाया है इतना हम शेयर होल्डर को दे सकते हैं। लेकिन अब शेयर होल्डर जो भी है, इस शेयर होल्डर को सर देना है कि नहीं देना है, वो डिसीजन होगा भैया बोर्ड मीटिंग में। हमने एक बोर्ड मीटिंग बुलाया और बोर्ड मीटिंग के अंदर हमने डिसाइड किया। अब हमारे पास दो चैलेंजेस हैं, या तो मैं अपने बिजनेस को, ऑर्गेनाइजेशन को, जो मेरा बिजनेस है, जो मेरा कंपनी है, मान लेते हैं X Y Z limited company है, मेरे पास ऑप्शन है कि मैं इसको और एक्सपेंशन और ग्रोथ में करूं। अब सर ग्रोथ करने का मतलब एक्स वाई जेड लिमिटेड को एक और मुझे एक्स वाई जेड लिमिटेड का क्या खोलना पड़ेगा, एक और हमें इसका यूनिट या ब्रांच कह लो खोलना पड़ेगा। सर एक यूनिट से दो यूनिट को ब्रांच खोलने में आपको पता है ढेर सारा क्या लगेगा, इन्वेस्टमेंट, पैसा, पूंजी बहुत सारा। अब इस पूंजी को अरेंज करने के दो ऑप्शन है मेरे पास, या तो मैं शेयर होल्डर को बोलूं भैया 10 लाख रुपए लग रहा है नई ब्रांच खोलने में, इस बार हम आपको डिविडेंड नहीं दे रहे हैं, इस बार हम आपको कुछ भी नहीं देंगे। या फिर मैं ऐसा कर सकता हूं, मैं लोन ले लूं। तो लोन लेके अगर मैं करता हूं काम तो मेरे ऊपर एक एक्स्ट्रा बर्डन आ जाएगा, किसका, इंटरेस्ट का। और अगले साल से जो यहाँ पे इंटरेस्ट आपको 3 लाख दिख रहा है, अगले साल से ये इंटरेस्ट 3 लाख नहीं होगा, 3 लाख से बढ़ के होगा, जिसकी वजह से हमारा प्रॉफिट भी क्या आने वाला है, कम आने वाला है, जिसकी वजह से हमारा प्रॉफिट भी कम आएगा। जब हमारा प्रॉफिट कम आएगा तो अर्निंग पर शेयर ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा? डाउन हो जाएगा। समझ रहे हो बात को? तो हम शेयर होल्डर को बोलते हैं कि भैया देखो दस रुपए आपका राइट है, आपको देंगे अर्निंग पर शेयर, जिसको ईपीएस भी बोलते हैं हम, अर्निंग पर शेयर दस है। हम एक काम करते हैं, इस बार फैसला आपके हिसाब से बताइए क्या करें, आपको हम डिविडेंड दे के ना दे, मतलब आपको पैसे दे या ना दे। अगर ये दस रुपए सारा का सारा मैं शेयर होल्डर को दे दूंगा तो इसका मतलब ये डिविडेंड हो जाएगा। मतलब एक तो हो गया कि हमने पैसा निकाला कि इतना पैसा बांटना है, अगर वो मैंने दे दिया तो डिविडेंड अब मेरे पास है तो अर्निंग पर शेयर, समझे बात? यानी शेयर होल्डर के जैसे ही हाथ में गया वो क्या हो जाएगा, डिविडेंड हो जाएगा। तो ईपीएस इज इक्वल टू आपका डिविडेंड दोनों सेम हो सकता है अगर हम पूरा अमाउंट उसको दे दें तो। सर मजे की बात यह है कि शेयर होल्डर ने क्या फैसला लिया, शेयर होल्डर ने बोला भैया ऐसा करो, इसके अंदर से जो अर्निंग है आप ऐसा क्यों कर रहे हो कि हमें कुछ सारा दे रहे हो, ऐसा करो कुछ हमें दे दो और कुछ आप इन्वेस्टमेंट धीरे धीरे करो। तो इक्विटी शेयर होल्डर को हमने डिसाइड किया कि हम साठ परसेंट या हम थोड़ा कम अमाउंट चालीस प्रतिशत हमने डिसाइड किया कि हम चालीस प्रतिशत उसको दे देंगे। किसको दे देंगे सर? शेयर होल्डर को। तो चालीस प्रतिशत कितना होगा? चार रुपए। हर एक शेयर होल्डर को कितना देने वाला हूं मैं? चार रुपए। दैट इज कॉल्ड डिविडेंड। इसे क्या बोलेंगे सर हम? डिविडेंड। इसे डिविडेंड बोला जाएगा। तो हम सीख रहे हैं dividend policy. इस डिविडेंड का क्या कनेक्शन है हमारे बिजनेस के फर्म से, वो सीख रहे हैं। दूसरा सर, तो सिक्सटी परसेंट जो नहीं दिया आपने, सिक्सटी परसेंट जो आपने नहीं दिया, इसको बोला जाएगा जो कि हमारा छह रुपए है, that is pay retention, retain earning, उसको बोला जाएगा सर रिटेन अर्निंग। ये क्या है सर? हमारा रिटेन अर्निंग है। तो सर जितना पैसा हम बांट देते हैं दैट इज डिविडेंड, जितना पैसा हम बचा लेते हैं उसको क्या बोलते हैं? रिटेन अर्निंग। और इसी जो चालीस परसेंट हमने बांटने का फैसला किया, इसको बोला जाता है pay out ratio, pay out ratio. और जो पैसा हमने बांटने का फैसला नहीं किया इसको बोला जाता है रिटेंशन रेशो। सर इसको बोला जाता है रिटेंशन रेशो, इसको बोला जाएगा रिटेंशन रेशो।
मेरा एक सवाल है आपसे, अगर मैं आपको पे आउट रेशो बता दूं तो क्या आप रिटेंशन रेशो बता पाओगे? मैंने बोला मेरा पे आउट रेशो 60% है, तो क्या रिटेंशन रेशो बता पाओगे? रिटेंशन रेशो क्या होगा हमारा? 40% होगा। मैंने कहा मेरा पे आउट रेशो 30% है, तो रिटेंशन रेशो क्या होगा? 70% हो जाएगा। अगर मैं आपसे बोलता हूं कि मेरा रिटेंशन रेशो 40% है, तो पे आउट रेशो क्या होगा? 60%। यानी बड़े आसानी से दोनों में से किसी का भी रेशो पता चल जाए तो हम रिटेंशन रेशो इजीली या पे आउट रेशो इजीली निकाल सकते हैं। तो एक नया शब्द, नया वर्ड पता चला, रिटेंशन रेशो या फिर पे आउट रेशो। तो सर यहां पे ओवरऑल मुझे समझाना है dividend policy. तो सबसे पहले आपको डिविडेंड पता चला कि डिविडेंड कैसे दिया जाता है। dividend policy में हमें क्या सिखाया जाएगा सर? dividend policy में सिखाया जाएगा, फाइनली देखो फर्म के अंदर सबसे अगर हम फाइनली किसी चीज की बात करें, अगर हम बात करते हैं सर फर्म के अंदर, अगर हम फर्म के अंदर बात करते हैं और बिजनेस के अंदर दो ही ऑब्जेक्टिव है बिजनेस के, हमारा बिजनेस बड़ा बने, पहला ऑब्जेक्टिव हमारा बिजनेस बहुत ज्यादा तरक्की करे। दूसरा, जिन लोग मेरे से जुड़े हुए हैं वो खुश रहें। सर बिजनेस बड़ा तभी हो सकता है हमारा जब हमारा कैपिटल ज्यादा होगा, और लोग खुश तभी रह सकते हैं जब उनको रिटर्न ज्यादा मिलेगा। दो ही कंडीशन है। अब हमारा बिजनेस बड़ा होने के लिए हमें अपना डिविडेंड का मॉडल ऐसा तैयार करना होगा। डिविडेंड की पॉलिसी मतलब क्या है सर? पॉलिसी आपने बहुत बार सुना हुआ है, पॉलिसी वर्ड। पॉलिसी वर्ड क्या होता है? हमारे प्लानिंग, सरकार की ये पॉलिसी है, ये प्लानिंग है। तो डिविडेंड देने की ऐसी पॉलिसी हो जिससे हमारा शेयर का मार्केट प्राइस क्या होना चाहिए? ज्यादा होना चाहिए। जैसे ही शेयर का मार्केट प्राइस ज्यादा होगा तो उससे क्या होगा, हमारा पूरे फर्म का वैल्यूएशन भी क्या होगा। अगर मैं बोलूं मेरे पास एक लाख शेयर है और मेरे शेयर का मार्केट प्राइस दस रुपए है, तो बोलोगे सर दस लाख वैल्यूएशन है। मैंने बोला भैया हमने dividend policy इतना अच्छा बनाया कि शेयर का प्राइस बारह हो गया, तो मार्केट प्राइस क्या हो जाएगा बारह। मैंने कहा सर अगले साल और भी बढ़िया बनाया, मार्केट प्राइस तो बीस हो गया, तो हमारा वैल्यू ऑफ फर्म क्या हो गया बीस। यानी सर वैल्यू ऑफ फर्म क्या हो जाएगा हमारा, जितने पूरे इक्विटी को टोटल कर लेंगे। तो पहला कामयाबी आपको तभी मिल सकता है जब आपका dividend policy ऐसा हो जिसके अंदर बाहर मार्केट के अंदर हमारा पर शेयर प्राइस बढ़ जाए। तो सर प्राइस को बढ़ाने के लिए क्या करा जाए? क्या हमें डिविडेंड दे दिया जाए, क्या हमें डिविडेंड रख लिया जाए? क्वेश्चन ये रेज होता है। अगर ऐसा भी हो सकता है कि अगर हम डिविडेंड देंगे तब भी शेयर का प्राइस बढ़ सकता है और डिविडेंड रख लेंगे तब भी शेयर का प्राइस रह भी सकता है और घट भी सकता है। यह भी पॉसिबल है हम क्या करें, डिविडेंड बिल्कुल भी ना दें, सारा पैसा हमने रख लिया और सारा इन्वेस्टमेंट कर लिया तो शायद हमारे पूरे वैल्यू का फर्म बढ़ जाए। और ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है कि सारा डिविडेंड बांट दे तो हमारे फर्म का वैल्यूएशन घट जाए। तो सर हमें ओवरऑल हमें क्या देखना है, हमारे फर्म का वैल्यूएशन ज्यादा कैसे किया जाए, और साथ के साथ सिर्फ वैल्यूएशन पे ध्यान नहीं देना, साथ के साथ आपका शेयर होल्डर को मैक्सिमम पॉइंट हैप्पी रहे, उसको डिविडेंड दिया जाए, उसको समझा पाए। तो इन चीजों को समझाने के लिए, इन चीजों में कैसे किया जाए वैल्यूएशन ज्यादा, तो हमारे तीन मॉडल यहां पे आए डिविडेंड के लिए। अलग-अलग जो फाइनेंस मैनेजर थे, जो स्टार्टिंग में थे, अलग-अलग लोगों ने अपने इसके लिए अपने तर्क दिए, अपने ओपिनियन दिए कि ऐसे करो जिससे हमारा क्या होगा, फर्म का वैल्यू बढ़ेगा। तीन मॉडल कौन से है सर? एक आया हमारे पास वॉल्टर मॉडल। वॉल्टर जो फाइनेंस मैनेजर थे, उन्होंने एक मॉडल दिया कि भैया ऐसे करोगे तो ठीक रहेगा। दूसरा सर आया गॉर्डन मॉडल। गॉर्डन मॉडल में क्या था सर, उन्होंने भी अपना अलग ओपिनियन दिया। तीसरा सबसे मेन था एमएम, मोदी मिलर अप्रोच, उसने अपना अलग दिया। यानी तीनों ने अपने अलग-अलग ओपिनियन दिए और तीनों के ही ओपिनियन को पढ़ना है। अगर हम तीनों के ओपिनियन को समझ जाते हैं और एक सवाल, एक क्वेश्चन के माध्यम से, एक क्वेश्चन के वे से हम कुछ सिचुएशन में हम प्रूफ कर पाए कि देखो मैंने जब डिविडेंड 10% बांटा तो प्राइस ये था, डिविडेंड 15 बांटा तो प्राइस ये, डिविडेंड 100 बांटा तो प्राइस ये, इसी तरीके से तो प्रूफ कर पाएंगे। अगर हमने ये प्रूफ कर दिया एग्जामिनर को तो हमारा क्वेश्चन खत्म हो जाता है। तो चलिए, आपको यहां तक कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, यहां तक कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। बताइए, डिविडेंड मॉडल में किसी को डाउट है कि डिविडेंड निकलता कैसे, रिटेंशन रेशो क्या है, यहां तक किसी को कोई डाउट? जल्दी जल्दी बताइए फटाफट, जितने बच्चे लाइव क्लासेस के अंदर जुड़े हुए हैं बताइए यहां तक जो मैंने समझाया है कोई डाउट, क्योंकि ऑलरेडी कई बार हम इसको देख चुके हैं। ठीक है, चलिए सर अब देखते हैं इनके मॉडल क्या-क्या हैं। आइए, dividend decision, decision का मतलब फैसला, और फैसले के साथ साथ आपको ध्यान रखना है value of firm. Sir dividend decision या वैल्यू ऑफ फर्म क्या होता है और क्या बताता है? इसके अंदर तीन मॉडल है, तीनों के अपने अपने रूल है। वॉल्टर मॉडल है, गोर्डन मॉडल है और एमएम मॉडल है। एमएम का मतलब मोदी मिलर, जो कि आपका एक चैप्टर और भी था वैल्यू ऑफ फर्म के अंदर, जो वो भी इंपॉर्टेंट था। सर अब इन तीनों ने जब समझाया ना कि इस तरीके से करो आपका वैल्यू ऑफ फर्म बढ़ेगा, आपका शेयर का प्राइस बढ़ेगा, इन तीनों ने अपने अपने कुछ ओपिनियन दिए, अपने तर्क दिए।
इसके साथ साथ इसने बोला भैया अगर ये सिचुएशन रहा तभी मेरा कहा हुआ बात माना जाएगा। आपने देखे होंगे जो बच्चे कुछ प्रिपरेशन कर रहे होंगे एसएससी वगैरह का या मैथमेटिक्स वगैरह देखते होंगे तो उसमें शॉर्टकट्स होते हैं। तो क्या एक शॉर्टकट्स हर किसी पर लग जाता है? नहीं लगता। उसके सिचुएशन अगर वो जो सिचुएशन बताया गया वो सिचुएशन अगर मिलता है तभी वो शॉर्टकट अप्लाई हो सकता है। सेम वॉल्टर ने कहा भैया हम बता रहे हैं वैल्यू ऑफ फर्म बढ़ाने का तरीका, लेकिन हम कुछ चीजें को मान के भी चल रहे हैं और ये चीजें हुआ तभी आपका वैल्यू ऑफ फर्म क्या हो पाएगा, बढ़ पाएगा। तो इनके कुछ अजम्पशन थे। उन्होंने कहा all investment through retention earning. इनका कहना था कि आपको एक नई ब्रांच खोलनी है तो बाहर से कर्जा मत लीजिए, डिविडेंड बांटिए ही मत, जो भी इन्वेस्टमेंट करना है आप शेयर होल्डर को समझाइए कि भैया इस बार हम आपको डिविडेंड नहीं देंगे, पैसे बचा रहे हैं, नई ब्रांच खोलेंगे और उससे आपका फ्यूचर में फायदा होगा, शेयर प्राइस बढ़ेगा। पहला अजम्पशन। दूसरा, बिजनेस रिस्क जो है वो सेम रहेगा। जो पहले हमारा बिजनेस रिस्क था, न्यू ब्रांच खोलेंगे वही बिजनेस रिस्क रहने वाला है, कोई भी नहीं, ये इनका अजम्पशन है। तीसरा, फर्म हैज एन, इसका लाइफ, किसी भी कंपनी का लाइफ कितनी होगी, इनफाइनाइट, मतलब कभी बंद नहीं होगी, कंपनी चलती रहेगी। तो तीन अजम्पशन किसके थे सर? ये ये थे वॉल्टर मॉडल के। इसके साथ साथ एक और मॉडल आया जिसका नाम था गॉर्डन मॉडल। गॉर्डन ने बोला क्या भैया वॉल्टर भाई साहब जो आप बोल रहे हो सही है, ये एकदम फैक्ट है, मैं इससे एग्री करता हूं, लेकिन मैं दो और इसमें बातें ऐड करना चाहता हूं, तब मेरा वाला जो फॉर्मूला है, मेरा वाला पॉइंट कामयाब होगा। इसने कहा ये तीनों बातें तो बिल्कुल सेम है, लेकिन दो पॉइंट और कहना चाहता हूं कि यहां पे growth rate of the firm का प्रोडक्ट होगा किसका सर, रिटेंशन रेशो का प्रोडक्ट होगा सर, रिटेंशन रेशो। सर अभी क्वेश्चन देखेंगे तो सारी चीजें हमें समझ में आ जाएगा। और इसने बोला मेरा फॉर्मूला और मेरा ओपिनियन तभी कामयाब होगा जब के ई ज्यादा हो जाएगा जी से। जी का मतलब होता है ग्रोथ रेट, के ई किससे ज्यादा हो जाएगा, जी से। तीसरे एम एम आए हैं। एमएम ने बोला कि भैया गॉर्डन और वॉल्टर आप क्या बातें कर रहे हो कि भैया डिविडेंड देंगे या रिटेंशन करेंगे, डिविडेंड देंगे तो फर्म का वैल्यू कम होगा या ज्यादा होगा, रिटेंशन करेंगे कम होगा ज्यादा होगा, ऐसे वैसे करो। एमएम ने बोला भैया डिविडेंड दो मत दो कोई फर्क नहीं पड़ता, वैल्यू ऑफ फर्म कभी बदलता ही नहीं है, सेम रहेगा हमारा। ये किसका कहना था, एमएम का। लेकिन हमारे भी कुछ अजम्पशन है, तुम्हारे इन अजम्पशन को मैं नहीं मान रहा, हमारे कुछ अजम्पशन है वो देख।
इसने कहा कि कैपिटल मार्केट परफेक्ट है, मतलब कोई भी शेयर खरीद सकता है, बेच सकता है। इन्होंने कहा investment rational and well inform है, इन्वेस्टर जो है एकदम परफेक्ट है, ज्ञानी है पूरा शेयर बाजार का, उसे एक एक चीज की नॉलेज है, हम ये मान के चल रहे हैं तभी ऐसा पॉसिबल होगा। There is no corporate tax, बोलता है सरकार टैक्स वसूलेगी ही नहीं, जो कि ये एक तरीके से देखा जाए तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, गवर्नमेंट तो टैक्स लेगी। देयर पर्सनल लीवरेज, और बोला गया जो पैसे हम लगाएंगे फर्म के अंदर मान के चलेंगे वो पैसा हम कहीं लगाते तो वहां से भी इनकम होता। सिक्योरिटी, अब किसी को अगर आधा शेयर भी चाहिए तो वो भी खरीद ले। तो देखो इस चैप्टर में से आपका थ्योरी भी पूछा जा सकता है कि वॉल्टर मॉडल क्या है और वॉल्टर मॉडल के अजम्पशन बताइए, या गॉर्डन मॉडल क्या है, गॉर्डन मॉडल के अजम्पशन बताइए। आप एक बात मुझे बताइए, अगर आपसे पूछा जाएगा गॉर्डन मॉडल क्या है इसके अजम्पशन बताइए, तो कितने पॉइंट लिखेंगे? पांच, तीन ये वाले और दो ये वाले, और वॉल्टर में दो। तो ये थे इनके अजम्पशन, तीन पार्ट है। अब हम समझते हैं एक एक करके। सबसे पहले हम समझेंगे सर वॉल्टर मॉडल। सबसे पहले हम किसको समझेंगे? वॉल्टर मॉडल को। इनके अजम्पशन को भी अप्लाई करेंगे और सारी चीजों। तो वॉल्टर मॉडल को समझने के लिए पहले वॉल्टर मॉडल ने क्या-क्या कहा था, फॉर्मूला क्या दिया था, किस हिसाब से था, वो चीजें देखते हैं। सर वॉल्टर मॉडल क्या कहता था? वॉल्टर मॉडल कहता था मार्केट प्राइस, यानी पी जो आप निकालोगे ना वो होगा D divided by K A plus R divided by K E minus D divided by K. Sir ये क्या है, एक एक करके समझते हैं। सर पी का मतलब है शेयर का प्राइस, कौन सा price sir? Market price. Sir D का मतलब है डिविडेंड। अब जैसे कि आपको पता होगा अभी हमने एक एग्जांपल लिया था, डिविडेंड कितना था सर? यानी अगर आपको मैं ई बता दूं, अगर मैं आपको ई बता दूं और मैं आपको रेशियो दे दूं, रिटेंशन रेशियो या पे आउट रेशियो, तो डिविडेंड आप निकाल सकते हो ना। तो सर यहां पे वही कहना था कि D for dividend, K cost of equity, आपका इक्विटी शेयर होल्डर को कितना खर्चा पड़ रहा है, आर रेट ऑफ रिटर्न, आपके इन्वेस्टमेंट पे कितना रिटर्न होगा, ई अर्निंग जो कि हमने निकाला था ई पी एस। इनका कहना था कि भाई अगर हमारा आर बड़ा हुआ रिटर्न, यानी हम इन्वेस्टमेंट जो कर रहे हैं, नए फर्म को जो खोल रहे हैं या फिर हम कुछ भी इन्वेस्टमेंट फर्म के अंदर रिटेन अर्निंग कर रहे हैं, अगर हमारा रिटर्न ज्यादा आया कॉस्ट ऑफ इक्विटी से, तो ऐसे में आपने क्या करना है, पे आउट रेशियो रखना है जीरो। मतलब सर पे आउट रेशियो का जीरो का मतलब क्या हो गया, डिविडेंड कितना देना है, जीरो परसेंट। पे आउट रेशियो मतलब सर यहां पे पे आउट रेशियो का मतलब सर, पे आउट रेशियो का मतलब डिविडेंड।
रेशो, ठीक है। इसने कहा अगर आपका आर होता है क्या ज्यादा किससे, के से, तो आपने रखना है पे आउट रेशो जीरो, मतलब डिविडेंड दो ही मत, सारा पैसा इन्वेस्टमेंट करो, क्योंकि आपको रिटर्न ज्यादा मिल रहा है। रिटर्न ज्यादा मिल रहा है तो डिविडेंड बाद में देना, पहले इन्वेस्टमेंट करके अपनी वैल्यू बढ़ाते जाओ। आगे कहा कि अगर आर आपका के यानी आर आपका रिटर्न कम है और कॉस्ट ऑफ इक्विटी ज्यादा हो रहा है तो भैया सब डिविडेंड बांट दो, रिटेंशन कुछ मत करना। तो इन्होंने कहा पे आउट रेशियो रखो हंड्रेड, तो पे आउट रेशियो हंड्रेड का मतलब डिविडेंड कितना दो, हंड्रेड परसेंट। इसके बाद कहा अगर R is equal to K E होता है तो अपना दिमाग मत लगाओ, कोई शेयर प्राइस पे फर्क नहीं पड़ेगा, आप डिविडेंड दो डिविडेंड ना दो, रख लो, ज्यादा दो कम दो, फर्क पड़ना ही नहीं है अगर R is equal to K E हो जाता। तो ये क्या था हमारा वॉल्टर मॉडल का। सर इसके ऊपर हम कुछ क्वेश्चंस देख लेंगे तो हमें बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। ये क्या बताएगा, ये फॉर्मूला प्राइस बताएगा। सर कैसे बोलेंगे हमारा ये प्रूफ अच्छे से हो रहा है, प्राइस बढ़ के आएगा तो बोलेंगे भैया वैल्यू ऑफ फर्म बढ़ रहा है या घट रहा है, बढ़ रहा है, वैल्यू ऑफ फर्म बढ़ रहा है। चलिए कुछ सवाल देख लेते हैं छोटे छोटे से इसके ऊपर, फिर हमें आसानी से समझ में आ जाएगा। एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है।